तो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एसएमसी और कंप्यूटर शिक्षकों को अनुबंध कर्मियों के बराबर वेतन देने की तैयारी। Himachal Pradesh के सरकारी स्कूलों में बीते कई वर्षों से सेवाएं दे रहे एसएमसी और कंप्यूटर शिक्षकों को अनुबंध कर्मचारियों के बराबर वेतन मिल सकता है। बुधवार को राज्य सचिवालय में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट सब कमेटी की बैठक में शिक्षकों की मांगों को पूरा करने के लिए चार विकल्पों पर आधारित प्रस्ताव तैयार किया गया है। बता दें कि कैबिनेट मंत्री अनिरुद्ध सिंह और विक्रमादित्य सिंह सहित कई विभागीय अधिकारी बैठक में मौजूद रहे। वहीं एसएमसी और कंप्यूटर शिक्षकों को अनुबंध कर्मियों को वेतन देने के अलावा वेतनमान में बढ़ोतरी सहित अन्य आवश्यक सुविधाएं देने, शिक्षकों के साथ हर वर्ष किए जाने वाले करार की प्रक्रिया को समाप्त करने और सुप्रीम कोर्ट में नियमितीकरण नीति का पक्ष रखने का भी विकल्प तैयार किया है। वह शिक्षकों के कानूनी मामलों को लेकर विधि विभाग और वित्तीय प्रबंधन को लेकर वित्त विभाग से भी चर्चा करने का फैसला लिया गया है। बता दें कि सब कमेटी के प्रस्ताव को अंतिम मंजूरी देने के लिए कैबिनेट बैठक में रखा जाएगा। आर्थिक संकट से जूझते हिमाचल में कर्मचारियों को खुश करना चुनौती। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू सत्रह फरवरी को वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट पेश करने जा रहे हैं। कर्मचारी वर्ग को उनके कार्यकाल के इस दूसरे बजट से बहुत उम्मीदें हैं। वहीं Himachal Pradesh आर्थिक संकट से जूझ रहा है। वह सामने लोकसभा चुनाव है तो मुख्यमंत्री सुक्खू के समक्ष स्वाभाविक रूप से हर वर्ग को खुश करने की चुनौती है। ऐसे में कर्मचारियों की कई लंबित मांगें इस बजट में पूरी की जा सकती हैं। वह राज्य से नियमित कर्मचारी करीब दो लाख हैं, जबकि लगभग डेढ़ लाख पेंशनर्स हैं। वह सरकारी कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए एक जुलाई 2022 से चार प्रतिशत, एक जनवरी 2023 से भी चार प्रतिशत और एक जुलाई 2023 से फिर चार प्रतिशत महंगाई भत्ता लंबित है। मैं बता दें कि दूसरे बजट में मुख्यमंत्री सुक्खू चार फीसदी या इससे अधिक महंगाई भत्ता जारी करने का ऐलान कर सकते हैं। इसके अलावा राज्य के कर्मचारियों को नए वेतनमान का एरियर भी देना है। मैं नया वेतन पिछली जयराम सरकार के कार्यकाल में देना शुरू किया गया था। मैं कर्मचारियों को नए वेतनमान का लाभ देने की अधिसूचना जयराम सरकार के कार्यकाल में तीन जनवरी 2022 को लागू की गई थी। मैं कर्मचारियों को पूरे एरियर का भुगतान करने के लिए करीब दस हजार करोड़ रुपए का आर्थिक बोझ पड़ेगा। मैं सुक्खू सरकार इसकी एक किस्त देने का प्रयास कर रही है। वहीं एसएमसी और कंप्यूटर शिक्षकों को नियमितीकरण की उम्मीद है। हिमाचल के राशन डिपो में दालों सहित खाद्य तेल के नए दाम तय। Himachal Pradesh राज्य नागरिक आपूर्ति निगम के माध्यम से उपलब्ध करवाई जाने वाली दालें और तेल अब उपभोक्ताओं को सस्ती मिलेगी। वहीं रिफाइंड तेल के दाम में बेशक दो रुपये की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन सरसों के तेल के दाम चार रुपये कम हो गए हैं। ऐसे में सस्ते राशन डिपो से राशन खरीदने वाले हजारों उपभोक्ताओं को महंगाई से कुछ हद तक राहत मिलेगी। वहीं मालका के दाम में दो से तीन रुपये की प्रति किलो बढ़ोतरी भी हुई है। वहीं दाल चना की कीमतें एपीएल टैक्स पेयर के लिए एक रुपये प्रति किलो कम हुई है। वहीं बता दें कि पहले यह संतावन रुपये प्रति किलो थी, जो कि अब छप्पन रुपये में मिलेगी। वहीं अन्य वर्गों के लिए दाल चना की दरों में कोई बदलाव नहीं किया गया है।
अब आधा फुट छज्जा और बढ़ा सकेंगे भवन मालिक, शहरी निकायों के लिए लागू होगा नियम। जी हाँ, भवन मालिक अब भवन का छज्जा आधा फुट और बढ़ा सकेंगे। वह पहले डेढ़ फुट छज्जा बढ़ाने की अनुमति थी, अब इसे दो फुट कर दिया गया है। मैं सुप्रीम कोर्ट से स्वीकृत डेवलपमेंट प्लान में इसका जिक्र किया गया है। मैं नियम को हिमाचल के शहरी क्षेत्रों में भी लागू किया जाना है। मैं टीसीपी और नगर निगम में अब जो नक्शे पास किए जा रहे हैं उसमें लोगों को राहत दी जा रही है। वे अभी चार बिस्वा प्लॉट में फ्रंट से तीन और अन्य तीन किनारों से डेढ़ डेढ़ मीटर सेट बैक छोड़ते हैं। वे खंभे के ऊपर लेंटर के बीम से दो फुट बाहर छज्जा रहेगा। हालांकि टाउन एंड कंट्री प्लानिंग विभाग का मानना है कि अगर दो फुट से ज़्यादा छज्जा बाहर होता है तो भवन की कंप्लीशन नहीं दी जाएगी। वह प्रदेश सरकार की ओर से तैयार किए गए डेवलपमेंट प्लान में सभी भवन मालिकों को राहत है। वह जिन लोगों के भवन बन चुके हैं, अगर वे अपना छज्जा बढ़ाना है तो टीसीपी और स्थानीय निकायों से अनुमति लेना जरूरी होगा। वह नए नक्शों में इसका पहले से ही प्रावधान होगा। वह भवन मालिक दीवारों पर आसानी से पेंट और प्लास्टर करवा सके, इसलिए सरकार ने आधा फुट छज्जा और बढ़ाने की अनुमति दी है। शिमला में नागरिक सुरक्षा स्वयंसेवियों के 824 पदों को भरने का लक्ष्य, हिमाचल के निवासी ऐसे कर सकते हैं अप्लाई। जी हां, उपायुक्त शिमला अनुपम कश्यप ने वीरवार को शिमला शहर के आपदा प्रबंधन नागरिक सुरक्षा स्वयंसेवियों के संदर्भ में बैठक ली। वहीं उपायुक्त ने बताया कि शिमला शहर में वार्ड स्तर पर नागरिक सुरक्षा स्वयंसेवियों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा और आपदा प्रबंधन के ढांचों को मजबूत बनाया जाएगा ताकि किसी भी आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए जिला प्रशासन तैयार रह सके। हिमाचल के स्कूल कॉलेजों में ई सिगरेट पर लगा बैन, बेचते या पीते पकड़े गए तो खैर नहीं, लगेगा तगड़ा जुर्माना। जय Himachal Pradesh के स्कूल कॉलेज सहित अन्य शैक्षणिक संस्थानों में इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट यानी कि ई सिगरेट की बिक्री को पूर्णतः प्रतिबंध कर दिया गया है। वह केंद्र सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट बनाना, बेचना और इसके विज्ञापन पर पूरी तरह से रोक लगाई हुई है। वहीं बावजूद इसके ऑनलाइन शॉपिंग ऐप कुछ स्टोर में ई सिगरेट की बिक्री आसानी से हो रही है। युवा कसले कमर रामपुर में 12 से 14 फरवरी तक आयोजित होगी वन मित्र भर्ती प्रक्रिया, जाने पूरा टाइम टेबल। जय हिमाचल वन वृत्त रामपुर के अंतर्गत विभिन्न परिक्षेत्रों में होने वाली वन मित्रों की भर्ती को लेकर प्रक्रिया शुरू की जा रही है। इस संदर्भ में तिथियों की घोषणा की जा चुकी है। वे भर्ती के तहत वन मंडल रामपुर, अचम रामपुर, आनी, किन्नौर और कोटगढ़ की विभिन्न बीटों पर वन मित्रों की तैनाती की जाएगी। इसके तहत वन मंडल रामपुर, आनी, किन्नौर और कोटगढ़ की विभिन्न बीटों पर वन मित्रों की तैनाती की जाएगी। वह भर्ती को लेकर शारीरिक दक्षता परीक्षण प्रक्रिया 12 से 14 फरवरी तक चलेगी। वह वन वृत्त रामपुर के तहत आने वाले वन मंडल रामपुर, आनी, किन्नौर और कोटगढ़ में वन मित्र भर्ती के लिए विभाग ने आवेदन प्रक्रिया पूरी कर ली है। वह चयनित अभ्यर्थियों के लिए अब शारीरिक दक्षता परीक्षण प्रक्रिया आयोजित की जाएगी।
क्या पुलिस जवानों को मिलेगा अतिरिक्त वेतन और डाइट मनी? आज होगी मंत्रिमंडल की बैठक। जे प्रदेश सरकार की शुक्रवार को होने वाली कैबिनेट मीटिंग से पुलिस जवानों को अतिरिक्त वेतन और डाइट मनी बढ़ने की आस जगी है। वे पिछले लंबे समय से प्रदेश के पुलिस जवानों की न ही डाइट मनी बढ़ी है और न ही अतिरिक्त वेतन बढ़ाया गया है। वह पुलिस जवानों को आज भी 24 घंटे सेवाएँ देने के लिए दिया जा रहा है। वह अतिरिक्त वेतन वर्ष 2012 के स्केल के हिसाब से दिया जा रहा है। वह पिछले करीब एक दशक से अधिक समय बाद भी प्रदेश में कई सरकारें आकर चली गई, लेकिन लोगों की सुरक्षा में 24 घंटे डटे रहने वाले पुलिस जवानों की मांगों पर किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया। बता दें कि 2012 के हिसाब से अतिरिक्त वेतन मिलने से प्रदेश के पुलिस जवानों को हजारों रुपये का हर वर्ष वित्तीय नुकसान झेलना पड़ रहा है। इसके अलावा पुलिस जवानों को मिलने वाली डाइट मनी इतनी कम है कि डाइट मनी की राशि में चाय का कप तक नहीं लिया जा रहा, लिया जा सकता है। वह प्रदेश के पुलिस जवानों को दो सौ दस रुपये प्रति माह के हिसाब से डाइट मनी दी जा रही है। मैं जो प्रतिदिन के हिसाब से सात रुपये, मैं आज के समय में चाय का एक कप की कीमत भी बाजार में दस से पंद्रह रुपये है। मैं पिछले लंबे समय से पुलिस जवान अतिरिक्त वेतन को नए पे स्केल के हिसाब से देने की मांग कर रहे हैं, लेकिन आज दिन तक प्रदेश की सरकारें पुलिस जवानों की दोनों मांगों को नज़रअंदाज करती आई है। वह डाइट मनी और अतिरिक्त वेतन की समस्या हल करने की बार बार मांग करने के बाद भी पुलिस जवानों की मांगों की अनदेखी की गई। और गौर हो कि विधानसभा चुनाव में कांग्रेस नेताओं ने भी सत्ता में आने पर पुलिस जवानों की डाइट मनी बढ़ाने और अतिरिक्त वेतन नए स्केल में देने की बात कही थी। अब प्रदेश की सुक्खू सरकार से पुलिस जवानों को आस जगी है कि प्रदेश सरकार उनकी डाइट मनी बढ़े बढ़ाएगी और अतिरिक्त वेतन को नए स्केल के तहत देगी। सीएम ने ज्वालामुखी क्षेत्र को दी करोड़ों की सौगात, ग्यारह परियोजनाओं का किया उद्घाटन एवं शिलान्यास। जी हां, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज जिला कांगड़ा के ज्वालामुखी विधानसभा क्षेत्र के अपने एक दिवसीय दौरे के दौरान लगभग दो सौ पाँच करोड़ रुपए की लागत की ग्यारह विकासात्मक परियोजनाओं के उद्घाटन एवं शिलान्यास किए। उन्होंने लुथान में प्रदेश के पहले सुख आश्रय आदर्श ग्राम परिसर का शिलान्यास भी किया। मुख्यमंत्री ने ज्वालामुखी विधानसभा क्षेत्र में अड़तीस करोड़ सत्रह लाख रुपये लागत से विभिन्न उठाऊ जल आपूर्ति योजनाओं के जल स्रोत स्तर पर सुधार और संवर्धन, पाँच पाँच करोड़ पचास लाख रुपये से निर्मित पुलिस स्टेशन भवन ज्वालामुखी, दो करोड़ तेरह लाख रुपये लागत के राजकीय कन्या वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला के अतिरिक्त भवन और चौदह करोड़ पैंतीस लाख रुपये से निर्मित विवाह भवन सह मंदिर ट्रस्ट पार्किंग का लोकार्पण किया। राज्यसभा की एक सीट के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू, सत्ताईस फरवरी को होगा मतदान। जी हाँ, राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। Himachal Pradesh की राज्यसभा की एक सीट के लिए चुनाव संबंधी अधिसूचना जारी कर दी गई है। Himachal Pradesh की एक राज्यसभा सीट सांसद जगत प्रकाश नड्डा के दो अप्रैल को अपनी पदावधि की समाप्ति पर निवृत्त होने के फलस्वरूप रिक्त हो रही है। वहीं रिक्त स्थान पूर्ति के लिए आज अधिसूचना राज्यसभा चुनाव के लिए रिटर्निंग अधिकारी और सचिव विधानसभा यशपाल शर्मा ने जारी कर दी।
बता दें कि चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिम तिथि 15 फरवरी है, जबकि नामांकन पत्रों की समीक्षा की तिथि 16 फरवरी है। वह नाम वापस लेने की अंतिम तिथि मंगलवार 20 फरवरी है। वह मतदान की तिथि मंगलवार 27 फरवरी निर्धारित है। वह मतदान का समय सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक रहेगा। वह मतगणना 27 फरवरी मंगलवार के दिन शाम 5 बजे होगी, जबकि निर्वाचनों की समस्त प्रक्रिया की संपन्नता की तिथि 29 फरवरी निर्धारित कर की गई है। एसएमसी शिक्षकों ने की पेन डाउन स्ट्राइक का सरकार के दावों पर भरोसा नहीं। जी हां, प्रदेश के स्कूलों में सरकार से नाराज 2555 एसएमसी शिक्षकों ने वीरवार को एक साथ पेन डाउन स्ट्राइक की। इस दौरान शिक्षकों ने कक्षाएं नहीं लगाई और खाली बैठे रहे। हालांकि प्रदेश सरकार ने पिछले कल ही एसएमसी शिक्षकों का मामला कैबिनेट में ले जाए जाने की बात कही, वहीं लेकिन इन शिक्षकों का कहना है कि अब उन्हें किसी भी बात पर भरोसा नहीं है। वह जब तक सरकार उन्हें लिखित में आश्वासन नहीं दे देती तब तक वे अनशन खत्म नहीं करेंगे। वहीं प्रदेश सरकार के शिक्षा मंत्री की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट में ये तय हुआ है कि यह मामला अब कैबिनेट में चर्चा के लिए लाया जाएगा। वहीं उम्मीद जगी है कि प्रदेश सरकार इस बार की कैबिनेट में एसएमसी के लिए अस्थायी पॉलिसी पर कोई फैसला ले सकती है। वहीं दो सप्ताह से लगातार एसएमसी शिक्षक डीसी कार्यालय के बाहर अनशन पर बैठे हैं और सरकार से लिखित अधिसूचना का इंतजार कर रहे हैं। अब सचिवालय में डेरा डालेंगे बेरोजगार अभ्यर्थी, बोले घोषित किए जाएं सभी पोस्ट कोड के रिजल्ट। जे प्रदेश के बेरोजगार अभ्यर्थी पिछले लंबे समय से विभिन्न पोस्ट कोड के रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। वे प्रदेश के बेरोजगार अभ्यर्थी कभी मुख्यमंत्री तो कभी मंत्रियों के पास अपनी फरियाद लेकर जा रहे हैं, लेकिन दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर इन अभ्यर्थियों को सरकार की ओर से आश्वासन के अलावा अभी तक कुछ नहीं मिला मिल पाया है। जहां भी सरकार का कोई बड़ा कार्यक्रम हो वहीं बेरोजगार अभ्यर्थी रिजल्ट घोषित करने की मांग को लेकर पहुंच जाते हैं। हालांकि अभी तक मायूसी ही हाथ लगी है। मैं कभी कंडीशनल तो कभी कुछ और आश्वासन दिए गए, लेकिन इन बेरोजगारों की मांग आज दिन तक पूरी नहीं हो पाई है। ऐसे में अब कर्मचारी चयन आयोग भंग होने के कारण लंबित भर्ती का परीक्षा परिणाम घोषित करवाने के लिए पोस्ट कोड 980 ड्राइविंग मास्टर के अभ्यर्थियों सहित अन्य पोस्ट कोड के अभ्यर्थियों एक बार फिर से सचिवालय में मुख्यमंत्री से मिलने आएंगे। लोक सेवा आयोग ने जारी किया एचएएस मेंस का परिणाम, सोलह ने पास की लिखित परीक्षा। जे लोक सेवा आयोग की ओर से गुरुवार को एचएएस मेंस की लिखित परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया। वह तेरह दिसंबर से उन्नीस दिसंबर को आयोग की ओर से एचएएस मेंस की लिखित परीक्षा करवाई गई थी। बता दें कि सोलह अभ्यर्थियों ने यह परीक्षा पास की है। इससे पहले दो सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों ने प्रीलिम्स परीक्षा को पास किया था। उसके बाद अब मेंस का रिजल्ट घोषित किया गया है। बता दें कि इन अभ्यर्थियों का अब पर्सनालिटी टेस्ट लिया जाएगा। वहीं आयोग के सचिव देवेंद्र कुमार रत्न ने बताया कि 4 मार्च को इन अभ्यर्थियों का पर्सनालिटी टेस्ट लिया जाएगा। इसकी अधिसूचना वेबसाइट पर डाल दी गई है। इसके साथ ही किसी भी जानकारी के लिए आयोग के दूरभाष number zero one seven seven two six two four three one three पर संपर्क कर सकते हैं। इसके साथ ही आयोग की वेबसाइट पर टोल फ्री नंबर one eight zero zero one eight zero eight zero zero four भी जारी किया गया है। मैं आयोग की ओर से इसमें पहले प्रीलिमिनरी लिखित एग्जाम का रिजल्ट भी 20 दिन में ही घोषित कर दिया गया था। एनआईटी श्रीनगर के निदेशक प्रोफेसर ललित कुमार अवस्थी बने सरदार पटेल विश्वविद्यालय के कुलपति। जी राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान श्रीनगर उत्तराखंड के निदेशक प्रोफेसर ललित कुमार अवस्थी Himachal Pradesh के सरदार पटेल विश्वविद्यालय मंडी के कुलपति नियुक्त किए गए। उनकी नियुक्ति राज्य सरकार के परामर्श के बाद की गई है। इस संबंध में गुरुवार को राजभवन शिमला की ओर से नियुक्ति आदेश जारी किए गए हैं। वहीं प्रोफेसर ललित कुमार अवस्थी की नियुक्ति सरदार पटेल विश्वविद्यालय मंडी में कुलपति का पदभार ग्रहण करने की तिथि से तीन वर्ष की अवधि के लिए की गई है। वहीं कुलपति की सेवा शर्तें राज्य सरकार की ओर से निर्धारित की जाएंगी। मैं इस संबंध में राज्यपाल एवं सरदार पटेल विश्वविद्यालय के कुलाधिपति शिव प्रताप शुक्ल की ओर से आदेश जारी किए गए हैं। आठ विषयों की अध्यापक पात्रता परीक्षा का परिणाम घोषित, छब्बीस दशमलव एक फीसदी अभ्यर्थी हुए पास। Himachal Pradesh स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से नवंबर में ली गई अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि टेट का परिणाम घोषित कर दिया। वह आठ विषयों में ली गई परीक्षा का परिणाम छब्बीस दशमलव एक फीसदी रहा है, जबकि पिछले वर्ष यह परिणाम ग्यारह फीसदी था, मैं जो कि इस वर्ष चौदह फीसदी अधिक दर्ज किया गया। मैं टेट के लिए इकतालीस हज़ार छः सौ अंठावन परीक्षार्थियों को रोल नंबर जारी किए गए थे। मैं इनमें अड़तीस हज़ार तीन सौ छत्तीस परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी। वह तैंतीस सौ बाईस परीक्षार्थियों अनुपस्थित रहे थे। वह शिक्षा बोर्ड की ओर से घोषित किए गए परिणाम में निन्यानवे सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों को सफलता हाथ लगी है, वह जबकि अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तिरसठ परीक्षार्थियों उत्तीर्ण नहीं हो पाए। वह स्कूल शिक्षा बोर्ड ने इस परीक्षा परिणाम को बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। बता दें कि स्कूल शिक्षा बोर्ड ने JBT, DElEd, Shastri, TGT non medical भाषा अध्यापक, TGT medical, TGT arts, Punjabi और उर्दू विषय के लिए नवंबर 2023 से टेट परीक्षा का परिणाम वीरवार को घोषित किया। वह बोर्ड के पास जेबीटी या डीएलएड में उनासी सौ छत्तीस ने आवेदन किया था और 509 अनुपस्थित रहे। वह चौहत्तर सौ सत्ताईस ने परीक्षा दी थी, इसमें चौबीस सौ छत्तीस पास हुए। वह पास प्रतिशतता बत्तीस दशमलव आठ फीसदी रही। मैं शास्त्री में इक्कीस सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। मैं उन्नीस सौ चौंतीस अभ्यर्थी अपीयर हुए, आठ सौ तिहत्तर अभ्यर्थी पास हुए, पास प्रतिशत पैंतालीस दशमलव एक चार रही है। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री बोले, जिस दिन हमारी गाड़ी अयोध्या पहुंचेंगी श्रद्धालु निःशुल्क यात्रा करेंगे। जी हां, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि कुछ लोग अयोध्या में राम मंदिर दर्शन के लिए रेलगाड़ी चला रहे हैं। इस धार्मिक यात्रा के बदले श्रद्धालुओं से सोलह सौ रुपये लिए जा रहे हैं। ऐसे में लोग याद रखें, जब हमारी गाड़ी चलेगी तो निःशुल्क ये श्रद्धालुओं को अयोध्या लेकर जाएगी। वह प्रदेश भर के मंदिरों में श्रद्धालुओं की आस्था और सुविधा को ध्यान में रखते हुए करोड़ों रुपये के विकास कार्य किए जा रहे हैं।
वह मां चिंतपूर्णी दरबार में रोपवे, कई किलोमीटर तक लाइन दर्शन के लिए सड़क किनारे एलईडी सहित तमाम कार्य की जा रही है। यह बात उन्होंने हरोली के पंजावर गांव में Miyan Heera C state cooperative training centre और सामुदायिक केंद्र का शिलान्यास करने के बाद जनसभा को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा कि कुछ लोग नारे लगा रहे हैं कि और श्रद्धालुओं से पैसे भी ले रहे हैं। मैं अयोध्या के लिए हमारी तरफ से छः बसें भेजी जा रही है। इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता हो चुका है। वह किसी से कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। वहीं उप मुख्यमंत्री ने कहा कि चिंतपूर्णी से मैंने खाटू श्याम और हमीरपुर से वृंदावन के लिए बसें भेजी जा रही है। न उम्र की सीमा न बंधन, भटक रहे किशोर मन, अध्ययन में सामने आए चौंकाने वाले तथ्य। जी हां, अत्याधुनिकता के प्रभाव में प्रदेश के कई किशोर भटकने लगे हैं। वह चिंतित करने वाली चेतावनी एक अध्ययन में सामने आई है। किशोर न केवल उम्र से पहले यौन संबंध बना रहे हैं, बल्कि नासमझी के कारण एहतियात भी नहीं बरत रहे हैं। इससे उनके मानसिक स्वास्थ्य पर तो बुरा असर पड़ ही रहा है, बल्कि ये यौन रोगों की चपेट में भी आ सकते हैं। मैं शिमला, किन्नौर, कांगड़ा और सिरमौर के कुछ क्षेत्रों में किए सर्वे सर्वेक्षण में चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। मैं अध्ययन 10 से 24 साल के अट्ठाईस सौ पंचानवे बच्चों किस मैंने किशोरों और युवाओं पर किया गया। मैं चारों जिलों से तीन तीन ब्लॉक चुने गए। मैं सर्वेक्षण को National Institute of Mental Health and Neurosciences Bengaluru ने किया है। मैं केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के किशोर स्वास्थ्य डिवीजन और राज्य स्वास्थ्य सेवाएं निदेशालय ने इसमें सहयोग किया है। हमीरपुर जिले में 178 विद्यार्थियों ने दी अमर उजाला दिशा छात्रवृत्ति प्रतियोगी परीक्षा। जी, अमर उजाला दिशा छात्रवृत्ति प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन गुरुवार को Himachal Pradesh के हमीरपुर जिले के तीन स्कूलों में किया गया। वह दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के एक सौ अठहत्तर विद्यार्थियों ने यह परीक्षा दी। परीक्षा सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुई। मैं New Era Senior Secondary School Parol के 48 विद्यार्थियों ने इस परीक्षा में हिस्सा लिया। मैं स्कूल के प्रधानाचार्य अच्छा अमित ठाकुर ने बताया कि विद्यार्थियों में परीक्षा को लेकर खासा उत्साह देखने को मिला है। मैं स्कूल की छात्रा अनामिका के अनामिका के कहना है कि इस परीक्षा के आयोजन के लिए वह अमर उजाला के आभारी हैं। उन्हें परीक्षा के माध्यम से एक मंच प्राप्त हुआ है। वह all mighty public school Hamirpur में भी अमर उजाला फाउंडेशन की ओर से दिशा छात्रवृत्ति परीक्षा का आयोजन किया गया। वह परीक्षा में स्कूल के ग्यारहवीं कक्षा के 25 विद्यार्थियों ने भाग लिया। सुल्तानपुर डाकघर में गड़बड़ झाला, लाखों के घोटाले में अफसर कर्मचारी भी आएंगे लपेटे में। जी हां, कुल्लू के सुल्तानपुर डाकघर में हुए छत्तीस लाख तीस हजार रुपये के घपले में उप पोस्टमास्टर और अन्य को पूछताछ के लिए सीबीआई कार्यालय शिमला बुलाया गया है। इस घपले में जल्द ही गिरफ्तारियां होंगी। अब तक सीबीआई ने आरोपी महिला के घर में दबिश देकर दो लाख रुपए की नकदी सहित कुछ दस्तावेज बरामद किए हैं। मैं सीबीआई की ओर से इन दस्तावेजों की जांच जारी है। मैं सीबीआई से जुड़े सूत्रों के अनुसार जब ये खेल चल रहा था तो उस समय अन्य कर्मचारी और पदाधिकारी कहाँ थे। ऐसे में इन कर्मचारी और अधिकारियों से भी पूछताछ होगी। अभी तक जांच में पाया गया है कि सुल्तानपुर डाकघर में बचत खातों के साथ अलग-अलग स्कीमों में करीब 6000 खाता धारक हैं। इसमें अभी तक 3000 की खातों से जुड़ी पासबुक की जांच हो पाई है। ऐसे में सभी खातों की जांच करने में समय लगेगा।
वह डाक खाने से लाखों की राशि गबन करने पर खाताधारकों में हड़कंप मचा हुआ है। मैं सीबीआई का यह भी मानना है कि इस मामले में और लोगों की भी संलिप्तता हो सकती है। कश्मीर से गैर कानूनी तरीके से आ रही सेब की पौधे चुराग में पाँच हजार पौधे किए नष्ट। जो Himachal Pradesh में कश्मीर से गैर कानूनी तरीके से सेब नर्सरियों की पौध पहुंच रही है। वे अवैध पौध के सप्लायर नर्सरी एक्ट की धज्जियां उड़ा रहे हैं। वे ट्रकों और पिकअप में सेब के पौधे आ रहे हैं और इस पर कोई भी रोक टोक नहीं है। वे सेब की पौध के इस तरह से लाए जाने से प्रदेश में वायरस आने का खतरा भी बढ़ रहा है। मैं स्थानीय नर्सरी उत्पादकों को भी इसमें नुकसान हो रहा है। मैं गैर कानूनी तरीके ने राज्य में सेब की पौधे जब पौधे गैर कानूनी तरीके से बेचने पर कैद और जुर्माने का प्रावधान है। बेरोजगार अध्यापक मोर्चा की हुंकार, गेस्ट फैकल्टी नीति वापस लें सरकार, वरना चुनाव में देख लेंगे परिणाम। जय Himachal Pradesh के संयुक्त प्रशिक्षित बेरोजगार अध्यापक मोर्चा ने सरकार से गेस्ट फैकल्टी के रूप में शिक्षकों की भर्ती को लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से पहले वापस लेने और राज्य चयन आयोग का गठन जल्द करने की मांग की है। वहीं गुरुवार को धर्मशाला पुलिस ग्राउंड में प्रदर्शन करने के बाद मोर्चा के नेताओं ने कहा कि अगर सरकार ने चुनाव आचार संहिता से पहले दोनों काम नहीं किए तो उससे चुनाव के दौरान नतीजे भुगतने होंगे। वहीं मोर्चा ने जिला प्रशासन के माध्यम से सीएम को ज्ञापन भेजा है। मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष रोहित रमन टेक्टा ने कहा कि पहले एसएमसी शिक्षक रखे गए थे, अब उन्हें पिछले बारह दिनों से शिमला में धरना देना पड़ रहा है। वह इसी तरह से अब सरकार नियमित भर्तियां न करके गेस्ट फैकल्टी की पॉलिसी लेकर आई है। वह आने वाले समय में यदि इस पॉलिसी के तहत शिक्षक रखे जाते हैं तो उन्हें भी एसएमसी की तरह धरने देने पड़ेंगे। डिप्टी सीएम ने बेटी के चुनाव लड़ने की अटकलों पर लगाया फुल स्टॉप, बोले वह स्टूडेंट है नेता नहीं। जी Himachal Pradesh के डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने गुरुवार को अपनी बेटी के लोकसभा का चुनाव लड़ने की अटकलों पर यह कहते हुए फुल स्टॉप लगा दिया है कि अभी वह एक स्टूडेंट है, नेता नहीं है। वह मुकेश अग्निहोत्री ने यह सफाई उन मीडिया रिपोर्ट के बाद दी है जिसमें हिमाचल की चार लोकसभा सीटों पर संभावित उम्मीदवारों की सूची में उनकी बेटी का नाम भी जोड़ा गया था। मुकेश ने गुरुवार को हरोली विधानसभा क्षेत्र के दौरे के दौरान मियां हीरा सिंह सहकारिता प्रशिक्षण केंद्र एवं सामुदायिक भवन का शिलान्यास किया। सेना में भर्ती की पुरानी प्रक्रिया को बहाल करेगी कांग्रेस, डेढ़ लाख युवाओं को होगा फायदा। जे कांग्रेस पार्टी ने केंद्र की सत्ता में आने पर अग्निपथ योजना की जगह सेना में भर्ती की पुरानी प्रक्रिया को लागू करने का ऐलान किया है। इस पुरानी प्रक्रिया के दोबारा लागू होने से उन डेढ़ लाख युवाओं को फायदा होगा जिन्हें अग्निपथ योजना के कारण सेना में नौकरी नहीं मिल पाई थी। मैं गुरुवार को कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अभय दुबे ने शिमला में प्रदेश कांग्रेस सचिवालय में यह जानकारी दी। उन्होंने एक प्रेस वार्ता में अग्निपथ योजना को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि वह सैनिकों की शहादत पर वोट बटोर रही है।
कुल्लू घूमने आया युवक पाँच फरवरी से लापता, अभी तक कोई सुराग नहीं। जिले की पार्वती घाटी में पर्यटकों के लापता होने का सिलसिला थम नहीं रहा है। अब आगरा से पार्वती घाटी घूमने आया 19 वर्षीय युवक 5 फरवरी से लापता चल रहा है। पिता ने इसकी शिकायत मणिकर्ण पुलिस चौकी में करवाई है। मैं छलाल गांव में रुकने के बाद से अपार अग्रवाल निवासी लश्करपुर कमला नगर आगरा की अपने पिता से 5 फरवरी की रात से बात नहीं हुई है। वह 2 फरवरी को कसोल पहुंचा था। उसने यहां एक होटल में कमरा भी लिया। उसका सामान होटल में मिला, लेकिन होटल वाले उसके यहां नहीं आने की बात कर रहे हैं। वहीं एसपी डॉक्टर कार्तिकेयन गोकुल चंद्रन ने कहा कि पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। राज्य सहकारी बैंक करेगा दो सौ पैंसठ जूनियर क्लर्क की सीधी भर्ती, 22 नई शाखाएं भी खुलेगी। Himachal Pradesh राज्य सहकारी बैंक की निदेशक मंडल की बैठक शिमला में हुई। इस बैठक में कई अहम फैसले लिए गए, जिनमें दो सौ पैंसठ जूनियर क्लर्क भर्ती और नई शाखाएं खोलने का फैसला शामिल है। मैं राज्य सहकारी बैंक के अध्यक्ष देवेंद्र श्याम की अध्यक्षता में हुई निदेशक मंडल की बैठक में निर्णय लिया गया कि दो सौ पैंसठ जूनियर क्लर्क भर्ती किए जाएंगे। इसके अलावा इस साल बैंक 22 नई शाखाएं भी खोली जाएगी। इसके अलावा 209 अधिकारी कर्मचारी को पदोन्नत करने और 178 दैनिक भोगी कर्मचारी को जल्द नियमित करने का भी फैसला किया है। डेबिट कार्ड और गुम हुए सिम कार्ड से शिमला की महिला को लगी साढ़े तीन लाख रुपए की चपत। जी हां, डेबिट कार्ड और गुम हुए सिम कार्ड से शिमला की महिला के साथ साढ़े तीन लाख रुपए की ठगी का मामला सामने आया है। मैं शातिरों ने इस वारदात को मुंबई में अंजाम दिया है। मैं डेबिट कार्ड पर महिला के चार ऋण खाते खोले गए और जब किस्तें चुकाने का नोटिस आया तो महिला ने बैंक में जाकर पड़ताल की तो पाया कि उसे साढ़े तीन लाख रुपए का चूना लग चुका है। यह यह महिला लॉकडाउन के समय मुंबई में रहती थी और वहीं पर नौकरी करती थी। मैं उसका नया डेबिट कार्ड व बैंक से लिंक मोबाइल नंबर शातिरों के हाथ लग गया था। मैं ठगों ने डेबिट कार्ड का इस्तेमाल कर उक्त लोन ले लिया। मैं लंबे समय तक लोन की किस्त नहीं आने पर बैंक प्रबंधन ने महिला को लोन लोन चुकता करने का नोटिस भेजा तो उसके होश उड़ गए। मैं अपने साथ हुई ठगी का खुलासा होने पर महिला ने शिमला के ढली पुलिस थाने में अज्ञात अपराधियों के खिलाफ धोखाधड़ी का केस दर्ज करवाया है। हल्द्वानी में अवैध मस्जिद मदरसे पर चला बुलडोजर, पुलिस पर हमला, पथराव, वाहनों में लगाई आग। उत्तराखंड के नैनीताल जिले के हल्द्वानी शहर में इन दिनों प्रशासन अवैध अतिक्रमण के खिलाफ अभियान छेड़ रखा है। बीते कई दिनों से प्रशासन और हल्द्वानी नगर निगम की टीम सरकार जमीनों पर बने अवैध भवनों और धार्मिक स्थलों को ध्वस्त करने में लगी हुई है। वहीं गुरुवार को भी प्रशासन और नगर निगम की संयुक्त टीम बुलडोजर के साथ वन भूलपुरा थाना क्षेत्र के मालिक के बगीचे में पहुंची और यहां अवैध रूप से बनी मस्जिद और मदरसे पर बुलडोजर चलाया गया। इसके बाद इलाके में तनाव का माहौल पैदा हो गया।
बताया जा रहा है कि स्थानीय लोगों ने मस्जिद और मदरसे को तोड़ने का विरोध किया। इसको लेकर उनकी पुलिस और प्रशासन के अधिकारियों के साथ झड़प हो गई। इस दौरान कुछ लोगों अपने घरों की छतों से पुलिस पर पथराव भी किया। जेसीबी मशीन पर भी पथराव किया गया, जिसमें कुछ पुलिसकर्मियों को चोटें आई है। हालात को बिगड़ता देख पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा। वह भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने आँसू गैस के गोले छोड़े। वह फिलहाल इलाके में माहौल तनावपूर्ण बना हुआ है। वह स्थिति को नियंत्रण में करने के लिए इलाके में अतिरिक्त पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। वह पुलिस प्रशासन के अच्छा आला अधिकारी मौके पर पहुँच गए हैं। वह जिला प्रशासन ने शहर में कर्फ्यू लगा दिया है। इसके साथ ही दंगाइयों को गोली मारने के आदेश भी दे दिए गए हैं। चौदह महीनों में एक भी अस्थायी नौकरी नहीं दे पाई कांग्रेस सरकार, राजीव बिंदल का आरोप। जी वर्तमान कांग्रेस सरकार ने सत्ता में आने से पूर्व बड़े जोर शोर से प्रदेश भर में प्रचार किया था कि जैसे ही सत्ता में आएँगे तो प्रदेश के बेरोजगारों को पहली कैबिनेट में एक लाख नौकरियाँ प्रदान करेंगे। नौकरी देना तो दूर, चौदह महीने के कार्यकाल में प्रदेश की सरकार ने जनता को केवल धोखा ही दिया है। वह शिमला में पत्रकार वार्ता के दौरान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि जो गारंटियाँ दी उनमें से कोई भी गारंटी पूरी नहीं की है। वे केवल वोट लेने के लिए प्रदेश के युवाओं, महिलाओं, बिजली के लिए, किसान के लिए एवं हर किसी के लिए गारंटी दी। मुझे लगता है कि सरकार ने सभी गारंटियों को ठंडे बस्ते में डालकर रख दिया है। उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि कांग्रेस की प्रदेश सरकार ने प्रदेश की जनता के चौदह महीनों बर्बाद कर दिए और प्रदेश को आगे ले जाने की बजाय वर्षों वर्षों पीछे ले गए। वे प्रदेश में विकास की गति को तो विराम ही लगा लग गया है। वे ऊपर से कर्मचारियों के कई वित्तीय मामले लंबित पड़े हैं। वे प्रदेश के सभी वर्ग इस समय सरकार की नीतियों से परेशान है। मंडी में नशे के खात्मे के लिए योजनाबद्ध तरीके से लड़ाई लड़ेगी पुलिस। जे मंडी जिले में नशे के खात्मे के लिए पुलिस योजनाबद्ध तरीके से लड़ाई लड़ेगी और इस अवैध कारोबार को करने वालों को सलाखों के पीछे डाला जाएगा। ये बातें वीरवार को एसपी मंडी साक्षी वर्मा ने प्रेस वार्ता के दौरान कही। उन्होंने कहा कि जिले में ड्रग्स का कारोबार करने वाले क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है और मंडी पुलिस द्वारा नशे के खिलाफ शुरू की गई लड़ाई को चरणबद्ध तरीके से अंतिम अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। मैं एसपी ने कहा कि युवा पीढ़ी को चिट्टे जैसे नशे के सेवन का आदि आदि बनाने वालों को किसी भी सूरत में नहीं बख्शा जाएगा। वह प्रदेश का कोई भी जिला ऐसा नहीं है जहाँ पर चिट्टा न पहुँचा हो, जिस कारण इस नशे पर अंकुश लगाना एक बड़ी चुनौती बन गई है। वह एसपी ने कहा कि इस पर अंकुश लगाने में काफ़ी हद तक पुलिस विभाग सफल भी हुआ है, जिसके नतीजन पिछले दिनों मंडी में चिट्टे के बड़े सरगना को पकड़कर जेल में पहुँचाया गया है। मंडी में चिट्टे के साथ मां बेटा गिरफ्तार, कोर्ट ने दो दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा। जी हां, नगर निगम मंडी के रवि नगर में रहने वाले मां बेटे को मंडी पुलिस ने 20 ग्राम चिट्टे के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें कि बुधवार को पुलिस थाना सदर मंडी की टीम ने बराधी वीर के पास नाका लगाया हुआ था। इसी बीच नैरचौक से मंडी आ रही कार को जाँच के लिए रोका गया। जब पुलिस ने कार की तलाशी ली तो उसमें सवार अच्छा, सवार मंजू देवी उम्र 50 वर्षीय और उसके बेटे आकाश उम्र 27 वर्षीय से 20 ग्राम चिट्टा बरामद हुआ। वहीं एएसपी मंडी सागर चंद ने बताया कि दोनों आरोपियों के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। वहीं एसपी मंडी साक्षी वर्मा ने बताया कि आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद न्यायालय में पेश किया गया, वह जहां उन्हें दो दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। मैं बता दें कि एएसपी मंडी सागर चंद्र ने बताया कि चिट्टे सहित पकड़े गए दोनों आरोपियों के साथ एक बड़ा गिरोह काम कर रहा है और इस गिरोह में इनके परिजन भी शामिल हैं। वहीं पुलिस द्वारा जल्द ही इस पूरे गिरोह का भंडाफोड़ किया जाएगा। दोस्तों, खबरों का सिलसिला अभी खत्म होता है। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ताज़ा समाचार का अपडेट पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर सर्च करें Khabar HP. धन्यवाद।